नमस्कार, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं रजत राकेश टंडन और आप देख रहे हैं India News Sports. जी हां, आज चर्चा होगी IPL की। IPL यानी वो फॉर्मेट cricket का जो कि शॉर्ट फॉर्मेट 2020 का माना गया है। लोगों की दिलचस्पी बढ़ी, cricket का नजरिया बदला और खेलने का और जश्न मनाने का तरीका भी बदला। जी हाँ, 2020 का वो फॉर्मेट जिसने cricket की लाइफ स्टाइल बदल के रख दी। जी हाँ, cricket को किसी बॉलीवुड से भी अगर कंपेयर किया जाए तो कंपैरिजन IPL के ही जरिए होता है। लेकिन पैंडेमिक के इस अवसर में कैसे होगा? जी हाँ, बड़ा सवाल यही है कि इस समय जो महामारी चल रही है, क्या इसमें IPL होगा? तो एक अच्छी खबर आई उनके लिए जो IPL खेलते हैं, उनके लिए जो IPL स्पॉन्सर करते हैं और उनके लिए जो IPL घर पर बैठकर टेलीविजन पर देखेंगे कि IPL होगा, लेकिन कैसे होगा ये बताएंगे आपको। पहला सेशन जो होगा वो सितंबर से दिसंबर के बीच में होगा। दूसरा सेशन अगले साल मार्च से मई के बीच में होगा, यानी दो सेशंस में IPL को बांटा गया है। फिलहाल हिंदुस्तान में मैच नहीं होगा और जो मोंटेरा स्टेडियम तैयार हुआ है बनकर, जिस पे बार-बार ये बात हो रही थी कि लोग इस पे प्रैक्टिस करेंगे, शायद प्रैक्टिस की भी अनुमति अभी तक नहीं मिली। यानी IPL होगा, देश में नहीं होगा, देश से बाहर दुबई को IPL ले जाया जाएगा। लेकिन दुबई पहुंचने के बाद IPL का स्वरूप क्या होगा, दो भागों में तो बांट दिया गया। स्वरूप पहला ये होगा कि वहां पर कम दर्शक दिखाई पड़ेंगे। हालांकि दर्शक को लेकर अभी BCCI, IPL और दुबई सरकार में कोई सहमति नहीं बनी है, लेकिन माना ही जा रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए टिकट का बंटवारा होगा। जी हाँ, हम बार-बार देखते थे वो विजुअल्स आते थे जिसमें टीम एक साथ रहती थी, मैनेजर्स रहते थे, फिजिशियंस रहते थे, फिजियोथेरेपिस्ट रहते थे और 3-4 एक्स्ट्रा प्लेयर्स जो बैठते थे वो भी वहां रहते थे। लेकिन अब 15 से ज्यादा प्लेयर्स चेंजिंग रूम के आसपास नहीं नजर आएंगे। यानी रोमांच वही होगा, खेल वही होगा, लेकिन थोड़ी से बदलाव होंगे सिर्फ और सिर्फ कोरोना से बचने के लिए। अब सवाल यह भी है कि IPL है क्या? IPL में 8 टीमें हैं, 8 टीमें लगातार बोली लगाती हैं, विश्व भर के प्लेयर्स आते हैं, उनकी बोली लगती है, बोली लगने के बाद एक टीम तैयार होती है। महंगा गेम माना गया है IPL को, चाहे वो कॉपीराइट्स हो, चाहे वो टाइटल स्पॉन्सर हो, चाहे वो IPL के अपने खर्चे हों, एक महंगा गेम माना गया है क्योंकि लोकप्रियता चरम पर थी। टीआरपीस IPL की हमेशा हाई होती है, देश ही नहीं दुनिया भर की निगाहें IPL पे होती हैं, क्योंकि छोटा फॉर्मेट होता है और लोगों का रोमांच जमकर होता है इसमें।
तो बड़ा सवाल यही रहेगा कि इस कोविड के समय में कैसे IPL अपने आप को स्थापित करेगा, क्या IPL इस बार फिर मुनाफा कमा पाएगा, कोविड के इस मौसम में क्या IPL फिर से बाहर ला पाएगा। जनता के लिए, दर्शकों के लिए तो अच्छी खबर है, कोविड में जो लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं वो टेलीविज़न पर बैठकर IPL देख सकते हैं, लेकिन जो स्पॉन्सर्स हैं, चाहे वो IPL हो, BCCI हो और कमेटीज़ हो, उनके लिए एक बड़ा सिरदर्द है कि IPL के जो स्पॉन्सर्स हैं उनका पैसा कैसे निकले। इस पर हमारी नज़र रहेगी। जो भी अपडेट होगा India News Sports चैनल पर आपको लगातार हम देते रहेंगे। आप लगातार इसको देखते रहिए। खास Sports की खबरों के लिए इसको सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।